नमस्कार आप देख रहे हैं विशेश मैं हूँ श्वेता सिंग धर्थी के जन्नत अब जहन्नुम में तब्दील हो गई है मुसलाधार बारिश और उफनाई नदियों में ऐसी साथ गांट हुई है कि पूरा कश्मीर उजड़ गया है किसी के घर का चिराग बुझा किसी की लाडली चली बच्चे अनात हो गए कई बुज़र्गों का आखरी सहारा छिन गया सैलाब से बचा हुआ हर इनसान अब दर्द की मुकमल दास्तान है आँखें बरस रही हैं दिलों में च्छाले पड़ गए सैलाब में डूप गया शहर आँशों में डूप कई सिंदगी अपनों से बिच्छडने का दर्द घर से बेघर होने का दर्द कहीं हलक से चीखता दर्द कहीं आँखों में रिस्ता दर्द जख्म से चलनी हुआ जन्नत का सीना आँखों से दर्द का दर्या बह रहा है घर बार छूट गया है सारे सपने खो गए हैं सैलाब के खौफनाग मंजर को इन आँखों ने देखा है उस मनजर ने इन आखों में दह्शत पर दी है जो घर इनका आशियाना था वो सैलाब में कबरगाह बनने पर आमादा हो गया जिन्दगी इस से पहले उसमें डूप जाती ये लोग किसी तरह जान बचा कर निकल आए थोड़ा बहुत सामान लियें सड़क पर आगे और जैसा आप देख रहे हैं हजारों की तादाद में लोग इसी तरह अपने गरों से बेगर हो चुके हैं उनके पास इस वक्त अपने साथ अपना सामान भी नहीं है बहुत कम सामान लेके लोग बाहर निकल पाए है ये देखिए ये सामान निकल पाया है इस घर का अपने उनके लोगों के साथ और पीछे देखिए अब उस इस इलाके में पूरा पानी भर चुका है घरों से बेघर हुए इन बदनसीबों के लिए जीना इतना आसान नहीं है भविश्य का अंधेरा आखों में चाया हुआ है पेट में अन्य का दाना नहीं गया सिर्फ अपने पर रहती तो सह भी लेते अपने बच्चों को भूख से तडपते हुए देखकर एक माँ आखिर कैसे जिन्दा रह सकती है बच्चे मर गए बूख से हम सड़क पे आए रात के दो बज़े गरों में पानी गुजगा ना किष्टी थी ना कुछ था ना बोड़ था गौर्मेंट का कोई बी इंतिजम नहीं था हम मर गए गरों में जिन्दगी का कोई ठिकाना नहीं है बान ने सब कुछ छीन लिया एकास थी सरकार से वो भी तूट रही है नजीने को कुछ मिला और नहीं खाने को लिहाजा पेट की आग जुबान में दहखने लगी पांच दिनों की लगातार पारिश और जेलम नदी के सैलाब धरती का चन्नत कहे जाने वाले कश्मीर को जहन्नुम बना दिया है जहां गुल्षन गुल्षन फूल खेले होते थे वहां हर आँख खोई-खोई है हर आँख बरस रही है बहुत बड़ी प्रावलिम है यहाँ पे पूरा पानी डाल लेका जो यहाँ पे आसपास के अलाके पूरे है जो इसको कहते है दोजी माला अंडा माला पूरा बरा मेर माला पूरा बरा हो आए जन्नत में जिन्दगी पानी पानी हो गई है जिन्दगी का चैन सुकून छिन गया हर तरफ दर्द है हर तरफ हाहाकार है सैलाब का पानी उतार पर है उतर भी जाएगा लेकिन इस सैलाब में जन्नत के सीने में जो जखम दिये है वो आसानी से भरने वाले नहीं है अरसे तक रिस्ता रहेगा ये जखम बड़ी ही मुश्किल से ये लोग यहाँ अपने आपको यहाँ ठहराया हुआ है और यहाँ भी इनको खत्रा यह है कि किसी न किसी तरीके से अगर पानी आ गया तो इस सडक से भी इनको भागना पड़ेगा किसी न किसी तरीके से यहाँ कोई न कोई मदद पहुचानी बहुत ज़रूरी है कैमरा में रूफ के साथ शुजावल हक आज तक शुनगर यह सैलाब तो जम्मू कश्मीर के लोगों की जिन्दगी में तूफान बन कर आया देखते ही देखते आशियाने उजड़ गए सैलाब का पानी जिन्दगी निगलने के लिए उतावला हो गया घर बार माल असबाब कुछ नहीं बच सकता था अपने आशियानों को सैलाब के हवाले करके लोगों ने जान बचाई हजारों जिन्दगिया अब बेघर हैं बेबस हैं सैलाब ने इनका सब कुछ झीन लिया मासूम बेटे की तस्वीर देख देखकर मा और पिता का बुरा हाल है इनका बेटा सैलाब में बह गया जिसका अभी तक कुछ पता नहीं चला है कितने साल का है यह यह दस साल का दस साल का है तो कैसे आप लोग पहले चौपर पर चड़ गए थे या कैसे क्या हुआ कि वो लोग पीछे चुछ जब जब जहाज आ गया उपर से हमने हल्प मांगा इसको यह उतरा और पहले यह दादी चड़ गई पिर हमने इसको बोला था बच्चों को चड़ाओ उप थाह बोला है बच्चों को सारोificar चड़ाओँगा आप बिन चिंता रो में बच्चों को भी चड़ाओँगा हमको यह है है रही चणछ गई चलो यह बच्चों को भी चड़ाओ थाएंगे पिर मेरी मिसिस कभी इनके सर पर अपनी छट थी, अपना आशियाना था, लेकिन अब इनका सब कुछ सेलाब में बह चुका है, आस्वों की धार में अब जिन्दगी बह रही है हम लोग एफ़ॉस स्टेशन पर है, यहां पर वायू सेना ने एक टेंपररी रिलीफ कैम बनाया है, जो एक तरीके से उन लोगों के जो पीड़ित लोग हैं, उनके जखमों पर मरहम लगाने का काम कर रहा है, आप देख रहे हैं, कोई अपने पिता को छोड़ाया है, तो कोई ऐसी एक महिला है, यहां पर मनमीत है, जो वजीराबाग से उनको रेस्क्यू कराया गया, और आईए उन से बात करते हैं, मनमीत, कितना खौफनाक था हो मनजर, और अभी भी आपके परिवार के कितने लोग फसे हैं, हमारे दो तीन मेरे ममी, पापा, मेरे चाच्चु अभी हर तरफ दर्द है, आसू है, हर इंसान अब मुकमल दास्तान बन चुका है, हकीकत सिर्फ ये है, कि ये जिन्दा है, लेकिन जिन्दगी आगे कैसे चलेगी, इस सवाल का जवाब इनके पास नहीं है, हताश और मायूस, ये सब वो मजदूर है, जो रामबाग के इलाके जहां पे पूरी पानी भर गया था, वहां से छोड़ के भाग भाग के ये लोग आए हैं, इस उमीद में ये लोग एपोर्ट की तरफ इन्होंने रुक किया, कि शायद यहां पे कुछ इनके लिए आगे का रास्ता बनेगा, ना अपना समान, ना कुछ लेके आए, सब कुछ अपना गवा के ये लोग आए हैं, पूरे हम लोग छे फुट पानी में, पूरे सीने तक था हमारे पानी, उसके बाद हम लोग ऐसे पैदल निकल निकल गए, एक दूसरे के सहारे, हम लोग यहां तक पहुँचे हुए अभी, जम्मु कश्मीर में आए भयानक सैलाब ने पूरे प्रदेश को तबाह कर दिया, सौ से ज्यादा लोगों की जान चली गई, लोगों का घर बार तबाह हो गया, इनकी जिन्दगी तो बच गई, लेकिन ये जिन्दगी अब जैसे जहन्नुम बन गई है, मौसमी सिंग, श्रीनगर आज तक वो खुश नसीब थे, जिनकी गुहार तक सरकार की मदद पहुँच गई, लेकिन कुछ बदनसीब ऐसे भी हैं, जो घरों से निकल ही नहीं पाए, दो मनजिला घर की पहली मनजिल पानी में है, दूसरी मनजिल पर किसी तरह से ये लोग जान बचा कर जिन्दा है, राशन खत्म हो चला है, पानी का ठिकाना नहीं है, इस आस में जिन्दा है कि शायद कोई मददगार उन तक पहुँच ही जाए, ये जिन्दगी और मौत की जंग है, सेना के जवान जान की बाजी लगा कर लोगों की जान बचाने में जुटे हैं, इनकी तो जान बच गई, सुरक्षित ठिकानों पर भी ये पहुँच गए, लेकिन कुछ जिन्दगीयां ऐसी हैं, जो अपने घरों में खैद होकर रह गई हैं, श्रिनगर शहर के निगीन इलाके में हैं, जैसे आप देख रहे हैं, इन घरों के अंदर डल लेक का पानी भर चुका है, पूरी रात बर पानी आता गया और इन घरों के अंदर जमा होता गया, इस वक्त इन इस इलाके में कई सारे लोग ऐसे हैं, जो घरों के अंदर फसे ह श्री नगर के ऐसे कई परिवार अपने घरों में खैद हैं घर के नीचे का हिस्सा पूरी तरह डूबा है नीचे उतर नहीं सकते सरकारी राहत भी इन तक पहुँच नहीं पाई है घर का राशन खत्म हो चला है जैसे तैसे बच बचा कर अब तक ये काम चला रहे थे अब चिंता सता रही है कि यहां से अगर नहीं निकल पाए तो ये घर ही उनके लिए कपरगाह बन जाएगा ये डल लेक के आसपास का इलागा है पूरा का पूरा पानी में डूपा हुआ जहां पहले गाड़ियां चलती थी वहां नाव चल रही है लहाजा जो अपने घरों में खैद हैं उनकी जिन्दगी जाम हो गई है इनी हालात में लोग रहे रहे हैं इसी तरह अपना सामान कहीं न कहीं जमा करके किसी तरह किसे अपना इंतिजाम करने लेकिन ये इंतिजाम ये सामान जो इनके पास खाने पीने का सामाने ये भी बहुत देर तक नहीं रहेगा किसी न किसी को इनकी मदद करने, सरकार को इनकी मदद करने आना ही पड़ेगा क्यामरमेन रूफ के साथ शुजावलाक शनगर आज तक 1999 में करगिल युद के वत वहां के आसपास रह रहे लोगों को विस्थापित करके जम्मू के पास बस आया गया था खून पसीनी की कमाई से लोगों ने नया आशियाना बनाया लेकिन तवी नदी के तांडव में ऐसे तीन दरजन लोगों के आशियाने तबाह हो गए सब कुछ पानी में चला गया ये तहस नहस घर ये मलबे में तबदील आशियाना इस मलबे को देखकर आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि यहां आलिशान घर हुआ करता था जम्मों में तवी और चेनाब नदी के सेलाब ने इस घर के साथ मुहम्मद फारूक के सपनों को भी जमी दोज कर डाला फारूक के दर्द की कोई इंतिहा नहीं है कभी इनका आशियाना कारगिल की पहाड़ियों के आसपास था 1999 में सरकार ने फारूक और उनकी पतनी जाहिदा परवीन को जम्मों के भगवती नगर की गुजर मस्ती में बता दिया दोस्त से 20 लाख रुपए उधार लेकर ये घर बनवाया था और वो घर तवी नदी की लहरों का शिकार हो गया जो कुछ था हमारे पास कुछ बचाए नहीं हम ऐसे बस आप बाएर ही बाएर बैठे हैं तो आप क्या करेंगे हम कैसे करेंगे कहां जिलाएंगे जो कुछ हमने वैसु का दूद बेच अपर अधर तो पहार नहीं के लिया है उनकी नजरों के सामने ही तीन दर्जन से जादा मकान सेलाब में बह गए जाहिदा के पास कुछ दिन पहले तक जरूरत का हर सादो सामान था लेकिन अब तो घर में रोटी बनाने के लिए तवा तक नहीं बचा है भूख से जिन्दगी बेहाल है कुछ खाना के लिए भी नहीं कुछ बचा है थे सब कुछ हमें बैया गया है क्या हुआ उस दिर कैसे हुआ और कितने बज़े शेचे चुछ हुआ फारूख ही नहीं गुजर बस्ती के तीन दर्जन परिवारों पर भी शनिवार को खुदरत का कहर परपा देखते ही देखते सब घरों से बेघर हो गए तवी नदी पर बना बांध तूटा और तीन दर्जन परिवार घर से बेघर हो गए अब इनके सबर का बांध तूट रहा है आगे की जिन्दगी पहाड सी लग रही है अश्वनी कुमार जम्मो आज तक जम्मो कश्मीर के बाढ़ पीड़तों की मदद के लिए इंडिया तुड़े ग्रूप की ओर से केर तुड़े ने मोहिम शुरू की है आप अगर जम्मो कश्मीर के बाढ़ पीड़तों की मदद करना चाहते हैं तो अपना चेक भेज सकते हैं आप मदद का चेक इस नाम से भेजे केर तुड़े अकाउंट जे अनके अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो मेल करें बालाजी.sing.intoday.com पर आप कॉल भी कर सकते हैं फोन नमबर है प्लस नाइन वन नाइन एट वन जिरो एट तू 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 नाइन एट झालाजी